हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। सिंह लगन या leo ascendant में शनिदेव अष्टम भाव में क्या प्रभाव देंगे, आज हम उसको देखेंगे। ओवरऑल जिंदगी पर क्या प्रभाव आएगा, दशा अंतरदशा में क्या होगा, और ज़्यादा सूक्ष्मता में चाहेंगे डिग्री वाइज शनिदेव की अलग अलग डिग्री यहाँ पर हो तो उनके क्या प्रभाव आएंगे और क्या उपाय करने हैं, ये सब हम देखेंगे। तो पहले बेसिक्स, सिंह लगन की कुंडली में नंबर पाँच लगन में सबसे ऊपर बीचों बीच लिखा होता है और सूर्य देव इसके मालिक होते हैं। शनिदेव यहाँ अष्टम भाव में बैठे हैं जहाँ नंबर बारह लिखा है, ये बृहस्पति की राशि है। और शनिदेव को इस कुंडली के अंदर दो भाव मिले, छठा भाव जहाँ दस नंबर लिखा है और सातवां भाव, ये नौकरी का भाव होता है, ये व्यापार और शादी का भाव होता है। तो शनिदेव इन तीनों भाव के रिजल्ट देंगे। जब भी हम शनिदेव को अष्टम भाव में देखते हैं, शनिदेव एक स्लो प्लैनेट है, सब रिजल्ट देरी से आते हैं, धीरे धीरे आते हैं। और आठवां भाव मृत्यु स्थान होता है, तो व्यक्ति की मृत्यु भी देर से आएगी, अर्थात व्यक्ति की उम्र लंबी करने में ये सहायता करते हैं। मगर ये व्यक्ति को आंखों में प्रॉब्लम दे सकते हैं और ये प्रॉब्लम भी देरी से आएगी, अर्थात व्यक्ति को बुढ़ापे में नज़र की प्रॉब्लम दे सकते हैं। अब यहाँ कई लोगों का मत होता है कि चूंकि ये छठे भाव के मालिक है, अष्टम में बैठे हैं, तो विपरीत राजयोग की स्थिति भी बन रही है। मगर ज़्यादातर केस में चूंकि आठवां भाव अपने आप में खराब होता है तो ये कुछ ना कुछ प्रॉब्लम देते ही रहते हैं। और यहाँ से बैठकर इनकी सभी दृष्टि क्रूर होती है, तो तीसरी दृष्टि दसवें भाव पे, कर्म स्थान पे, प्रोफेशन के घर पे पड़ती है, इसको अफेक्ट करते हैं। सातवीं दृष्टि धन भाव पर पड़ती है, इसको अफेक्ट करते हैं, तो हमारा काम और हमारा पैसा दोनों अफेक्ट हो गए। और दसवीं दृष्टि पंचम भाव पर पड़ती है। शनिदेव जब भी इस प्लेसमेंट में बैठे हों, हम कुछ चीज़ें चेक कर सकते हैं, जैसे कि व्यक्ति के हाथ में बीच वाली उंगली यहां से लेके एक लाइन ऐसे करके जा सकती है, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। शनिदेव यहां पर बैठकर व्यक्ति को अभिमानी और अहंकारी बना सकते हैं और व्यक्ति अपने आप को पसंद करने वाला होगा, खुद को ज्यादा पसंद करेगा। ऐसा कहा जाता है कि अकेले शनिदेव यहां बैठकर व्यक्ति पर ज्यादा बुरा प्रभाव नहीं देते हैं, परंतु कुंडली में और भी बहुत ग्रह होते हैं, तो उनमें से किसी ना किसी की युति दृष्टि का अफेक्ट आ सकता है, तो इसलिए ज्यादातर लोगों के लिए अफेक्ट अच्छे नहीं समझे जाते हैं। फिर भी कुंडली के अंदर हमें मंगल देवता की पोजीशन चेक करनी चाहिए। अगर मंगल देवता कुंडली में अच्छे या बुरे जैसे भी हैं, शनिदेव का प्रभाव ज्यादातर केस में वैसे ही अच्छा या बुरा हो जाता है। साथ में राहु केतु को भी चेक करना चाहिए। केतु अगर कुंडली के पहले से छठे भाव में हो, यानी कि यहाँ, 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 यहाँ या यहाँ, इनमें से किसी में केतु हो, तो राहु उनके बिल्कुल ऑपोजिट सात से बारहवें भाव में होंगे कहीं पे। उस केस में ज्यादातर केस में शनिदेव के प्रभाव अच्छे गिने जाते हैं।
शनिदेव के प्रभाव में एक चीज हो सकती है, चूंकि मृत्यु स्थान में बैठे हैं तो व्यक्ति के जन्म होने से पहले या एकदम बाद हो सकता है कि परिवार में किसी सदस्य की मृत्यु हो, खास करके यदि शनिदेव के साथ यहाँ कोई और ग्रह बैठा हो और उनमें से भी खासकर यदि ये ग्रह उनका शत्रु ग्रह हो, सूर्य, चंद्रमा, मंगल में से कोई बैठा हो, तब इसके चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। शनिदेव जब भी यहाँ पर गलत प्रभाव दे रहे होंगे तो व्यक्ति को शराब की आदत लग जाएगी और जितनी ज्यादा वो शराब पिएंगे उतने ज्यादा शनिदेव के रिजल्ट खराब होते जाएंगे। इस कंडीशन में हमें बारहवां भाव भी चेक करना चाहिए। यदि बारहवां भाव खाली है या कोई ग्रह नहीं है और साथ में व्यक्ति के नाखूनों में कालापन है या काला रंग है, उस केस में व्यक्ति को अपनी पूरी जिंदगी आर्थिक कठिनाई से गुजरना पड़ सकता है। और यही कठिनाई तब भी आ सकती है यदि व्यक्ति की छाती पर बहुत बाल हों। तो इस तरह के ओवरऑल इफेक्ट शनिदेव आठवें भाव में किसी भी कुंडली में देते हैं, ना केवल इस लगन में बल्कि सभी लग्नों में दे सकते हैं। और इसका उपाय जो बताया गया है कि जब भी हम नहाएं तो पानी में थोड़ा सा दूध, एक चम्मच दूध मिला लें और किसी चीज़ पर बैठ के नहाएं, स्टूल इत्यादि पर, और पैर के नीचे भी कुछ रख ले, पैर डायरेक्ट जमीन पे नहीं लगने चाहिए। जब शनिदेव को हम सिंह लगन के स्पेसिफिक देखते हैं, चूंकि ये छठे और सातवें भाव के मालिक हैं और आठवें में बैठे हैं तो आठवें का प्रभाव तो देंगे ही, साथ में इन दोनों में से उस भाव का ज्यादा प्रभाव देंगे जिस भाव में कोई ग्रह ना हो। यदि यहाँ कोई ग्रह नहीं है तो इसका प्रभाव ज्यादा देंगे, अगर यहाँ कोई ग्रह नहीं है तो इसका प्रभाव ज्यादा देंगे, अगर दोनों में कोई ग्रह नहीं है तो ये तीनों का प्रभाव देंगे। तो शनिदेव के प्रभाव में ये व्यक्ति को लमसम में पैसा, कोई मोटा पैसा, कहीं फंसा हुआ पैसा दिलवाएंगे। जैसे इंश्योरेंस, ग्रेचुटी, पेंशन, बोनस, पैतृक धन, फैक्ट्री और प्रोडक्शन से व्यक्ति को जोड़ सकते हैं, उद्योग से, सर्जरी के काम, सिक्योरिटी के काम, इंश्योरेंस इत्यादि के कामों से जोड़ सकते हैं। मगर रुकावटें भी देते रहेंगे और सब काम लगेगा धीरे धीरे चल रहा है, कोई भी काम जल्दी नहीं हो रहा है। यदि ये वाला भाव ज़्यादा मजबूत हुआ तो व्यक्ति को ये नौकरी देंगे, लोन देंगे, कोर्ट केसेस, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इन्वॉल्व करेंगे और व्यक्ति को यहाँ स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना चाहिए, एक्सीडेंट, इंजरीज हो सकते हैं। यदि ये भाव ज़्यादा मजबूत है और ये कमज़ोर है तो शादीशुदा ज़िंदगी में प्रॉब्लम करेंगे। मगर अगर इस भाव में कोई और ग्रह बैठा है और ये भाव खाली है, उस केस में शनिदेव इस व्यक्ति को शादी देंगे। मगर जिन लोगों की शादी हो चुकी है, हो सकता है उनके बीच में थोड़ी सी कटुता रहे।
साथ में ये पार्टनरशिप बिजनेस के भी रिजल्ट देंगे, मगर वो रिजल्ट उन लोगों के लिए अच्छे आएंगे जिनमें शनिदेव के पार्टनरशिप बिजनेस में यदि व्यक्ति यहाँ की चीज़ों से संबंधित कर रहा है, जैसे कि इंश्योरेंस, सर्जरी, सिक्योरिटी फोर्सेस से जुड़े चीज़ या उद्योग में जुड़ा हुआ है, उन लोगों को ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आने की संभावना होती है। यहाँ उपाय के तौर पे जब भी शनिदेव का पीरियड चल रहा हो तो मांसाहार और शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और गरीब और बूढ़े लोगों की सहायता करनी चाहिए। अब शनिदेव के जो दशा अंतर्दशा में प्रभाव आएंगे, यदि कुंडली के अंदर जहां नंबर चार लिखा है बारहवें भाव में यहां पर, या जहां नंबर आठ लिखा है यहां पर, या यदि इसी भाव में जहां नंबर बारह लिखा है, यहां पर कोई भी ग्रह तीन डिग्री बीस मिनट से सोलह डिग्री चालीस मिनट के बीच में यदि हुआ किसी की जन्म कुंडली में, तब शनिदेव के ये सब प्रभाव अपनी दशा अंतर्दशा में कम आएंगे और जो डिग्री वाइज अब मैं कवर करूंगा उन प्रभाव के आने की संभावना ज्यादा हो जाती है। शनिदेव अगर यहां पर जीरो डिग्री से तीन डिग्री बीस मिनट के बीच में हुए, उस केस में यह व्यक्ति को संतान प्राप्ति में प्रॉब्लम देंगे, लव अफेयर में प्रॉब्लम देंगे या एक छुपा हुआ या सीक्रेट हिडन लव अफेयर देंगे, इन्वेस्टमेंट पे प्रॉब्लम देंगे, किसी को पैसा दिया वो वहां पर फंसने की चांस हो जाते हैं और व्यक्ति को घूमने फिरने में रुचि होगी। कलाकारों को यहाँ पर फायदा देंगे, स्पोर्ट्समैन को स्पोर्ट्स इंजरी से सावधान रहना चाहिए। ये बृहस्पति यदि कुंडली में बहुत खराब है तब ऐसे असर आएंगे और स्वास्थ्य का यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पर उपाय यदि आप कराएं तो कुंडली चेक कराकर ही उपाय कराएं। नॉर्मली अगर बृहस्पति के दान देने हो तो हम बृहस्पतिवार को चने की दाल या हल्दी, कोई भी पीली चीज़ किसी ब्राह्मण को दान देते हैं। शनिदेव यदि यहाँ पर तीन डिग्री बीस मिनट से लेके सोलह डिग्री चालीस मिनट के बीच में हुए, तब इनके वही प्रभाव आएंगे जो हमने छठे, सातवें और आठवें घर के चेक किए थे और वही शनिदेव के उपाय करने होंगे। यदि शनिदेव यहाँ पर सोलह डिग्री चालीस मिनट से लेके तीस डिग्री के बीच में है, तब हमको यहाँ पर बुध देव की पोजीशन चेक करनी है। बुध देव यदि अच्छे होंगे तो इस व्यक्ति को इस पीरियड में धन लाभ होगा, परिवार की तरफ से अच्छी न्यूज़ मिलेगी, परिवार में वृद्धि हो सकती है, या तो शादी के थ्रू या संतान प्राप्ति। ये इस चीज़ पे निर्भर करेगा कि दशा अंतर्दशा में दूसरा ग्रह कौन सा है। व्यक्ति को लाभ, प्रॉफिट, गेन्स, विश फुलफिलमेंट ये देंगे इस पीरियड में और जनरली ये अच्छा पीरियड जाने की हम उम्मीद करते हैं। साथ में व्यक्ति के नए दोस्त भी इस पीरियड में बनेंगे, मगर ये सब बुध देवता की पोजीशन पे निर्भर करेगा।
और यहाँ और अच्छे प्रभाव करने के लिए हमें पक्षियों को खुले मैदान में दाना देना चाहिए। तो ओवरऑल ये सब प्रभाव शनिदेव के आएंगे। तो दशा अंतर्दशा में जैसा कि मैंने बताया, ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति की दशा अंतर्दशा में शनिदेव अपना प्रभाव ही दें इन तीन भाव का, हो सकता है वो दूसरे ग्रहों का प्रभाव ज़्यादा दें। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो पसंद आ गया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।